Reader के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूं। आज की जो हमारी अपडेट है उसमें जाने से पहले आज हम आपसे ये निवेदन करते हैं कि अगर आप हमारे homoeoreader के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो homoeoreader के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि homoeoreader ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो लगातार होमियो जगत से जुड़ी हुई खबरों से आपको रूबरू कराता आ रहा है। आज की जो अपडेट लेकर आया हूँ वो आयुष डॉक्टरों के लंबित बहाली को लेकर है, जिसपे कि नए पदों पर जो सृजन किया जा रहा था बत्तीस सौ सत्तर पदों और नए पद, वो सभी चीज़ें जो है अभी भी बिहार में अभी तक कोई भी भर्ती आयुष के पदों पर होती हुई नहीं दिख रही है। आयुष के बत्तीस सौ सत्तर पदों का जो मामला है वो अभी भी फ़िलहाल कोर्ट में है और उसको देखते हुए अब जो है आयुष के जो संगठन है, आयुष एकता मंच ने कमर कस लिया है और वो जो है तेरह फरवरी को पटना के गर्दनी बाग जो एरिया है, स्थल है, वहाँ पे एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन कर रहा है। तो उसको लेकर जो है जानकारी हमें सामने आ रही है कि एक दिवसीय जो धरना प्रदर्शन जो कि गर्दनी बाग पट, पटना में आयोजित किया जा रहा है, उसमें जो है लोगों का समर्थन भी मिल रहा है और काफ़ी मात्रा में उम्मीद है वहाँ पे लोगों के पहुँचने की उम्मीद है, क्योंकि ये मामला जो है पूरे बिहार के आयुष चिकित्सकों को लेकर है कि काफ़ी समय हो गया, करीब तीन से चार साल हो गया, आयुष चिकित्सकों के पदों पर कोई भी भर्ती नहीं हो पा रही है। पुरानी जो भर्ती है उसको क्लियर नहीं किया जा रहा है, तो उसको लेकर आयुष एकता मंच ने कमर कस लिया है और उसी के श्रृंखला में उसको समर्थन भी मिल रहा है। जन समर्थन, होम्योपैथी चिकित्सक, आयुर्वेद चिकित्सक, यूनानी चिकित्सकों के समर्थन के साथ साथ जो है अब एक और समर्थन उनको मिल रहा है। AYUSH medical services association AMSA Bihar की तरफ से भी इस आयुष एकता मंच का जो एक दिवसीय धरना प्रदर्शन है गर्दनी बाग पटना में, उसको समर्थन मिलना शुरू हो गया है। और ये जो है कि AYUSH medical services association Bihar की जो संस्था है उन्होंने भी समर्थन पत्र देखिए लिखा आयुष एकता मंच को, और बाकायदे जो है कि एक दिवसीय जो धरना प्रदर्शन है उसमें इस आंदोलन में नैतिक रूप से समर्थन करता है। इसके साथ ही हम सरकार से मांग करते हैं कि लंबित नियुक्ति प्रक्रिया को अविलंब पूरा किया जाए, अन्यथा बाध्य होकर बिहार सरकार में संविदा पर कार्यरत कार्यरत सभी आयुष चिकित्सक कार्य का बहिष्कार और आंदोलन करने में विवश हो जाएंगे। तो कुल मिला के जो संविदा कर्मी हैं उनकी एक एसोसिएशन है आयुष मेडिकल सर्विसेज एसोसिएशन, उनका जो है कि समर्थन अब जो है बिहार के बत्तीस सौ सत्तर पदों पर जो भर्ती में देरी हो रही है उसको लेकर आयुष एकता मंच ने जो एक मुहिम छेड़ी है उनको मिलना शुरू हो गया है। और हमें उम्मीद है कि इन लोगों का जो ये पॉजिटिव रिस्पांस है और साथ में एक नैतिक के रूप से जो अगर इस आंदोलन में जो है कि संवैधानिक रूप से जो भी हिस्सा ले रहे हैं उनकी बस यही मंशा है कि जल्द से जल्द ये भर्ती जो है पूरी हो जाए, क्योंकि काफ़ी समय से ये भर्ती रुकी हुई है। तो इस जो है कि जो आंदोलन हो रहा है उसमें जो है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पहुंचने की उम्मीद है। आंदोलन के लिए जो है कि ये देखिए सिटी मजिस्ट्रेट प्रभारी दंडाधिकारी पटना के लिए जो है कि एक तरह से एक एप्लीकेशन भी लिखा गया है। ये दो तारीख का एप्लीकेशन है, इसमें बाकायदे लिखा गया है कि लगभग जो है सौ की संख्या में आयोजन में भाग लेने वाले लोग रहेंगे। सुबह दस बजे से लेकर शाम को पाँच बजे तक ये धरना चलेगा और आयुष चिकित्सकों की लंबी बहाली और नए पदों के सृजन के लिए ये पूरा जो है धरना प्रदर्शन किया जाएगा। आयुष एकता मंच मुजफ्फरपुर की तरफ से है। इसमें जो अध्यक्ष और सचिव के अतिरिक्त जो लोग उत्तरदायी व्यक्ति हैं उनका नाम भी है, जैसे डॉक्टर चंदन कुमार, डॉक्टर पवन कुमार, उनका मोबाइल नंबर है। और ये जो है कि दो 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 हज़ार तेईस की जो है एप्लीकेशन कॉपी है, तो इसको आप देख सकते हैं। और तेरह दो दो हज़ार तेईस को ये धरना जो है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक पटना में आयोजित किया जाएगा। ये अपडेट आप homoeo reader की तरफ से देख रहे हैं।